हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लोग देखते हैं कॉन्ट्रैक्ट लॉ पेपर जो सेकंड पढ़ना है आप लोगों को एलएलबी फर्स्ट ईयर में। उसके अंतर्गत मैंने आपको कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए थे पिछले वीडियो में, और अब मैं डिस्कस कर रहा हूँ आपके साथ उसके आंसर। आप लोगों ने उसे सॉल्व किया होगा, कुछ कमेंट आए हैं लेकिन और भी कमेंट आने चाहिए। आ, आपको मैंने कहा है कि जो भी आप ऑब्जेक्टिव सॉल्व करें उसको डिटेल्स में उसके देखें, इससे आपके ऑब्जेक्टिव के साथ साथ आपके सब्जेक्टिव भी तैयार हो जाएंगे, मेंस की भी तैयारी हो जाएगी। चलिए देखते हैं हम लोग उन प्रश्न को बारी बारी से। पहला प्रश्न था, एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को किसी विशिष्ट प्रयोजन से माल देने को कहा जाता है। हाँ, तो ये क्या है? अब आपके पास चार ऑप्शन हैं। एक है क्या, उपनिधान मतलब बेलमेंट, गिरवी प्लेज कहा जाता है, या फिर मॉर्गेज कहा जाता है। मॉर्गेज आपको यहाँ पढ़ना नहीं है, तो आपको पढ़ना है कॉन्ट्रैक्ट सेकेंड में बेलमेंट और प्लेज। अब इसमें अगर आप देखेंगे तो बेलमेंट की परिभाषा जो है वो दी गई है सेक्शन 148 में, 148 में, और गिरवी की परिभाषा दी गई है सेक्शन 172 में। 148 में बेलमेंट की परिभाषा दी गई है, और बेलमेंट में क्या कहा गया है? कहा गया है कि a bailment is the delivery of goods. क्या है? डिलीवरी ऑफ गुड्स है by one person to another person for some purpose. किसी खास प्रयोजन के लिए एक व्यक्ति के द्वारा किसी दूसरे व्यक्ति को संविदा पे, हाँ, अपॉन अ कॉन्ट्रैक्ट क्या करना है? डिलीवर, माल का परिदान करना है। बात यहीं तक नहीं है। When the purpose is accomplished, जब पर्पस पूरा हो जाए तब वो क्या करेगा, उसको रिटर्न कर देगा, हाँ, जैसा वो कहा है, according to the direction of the person delivering them. जैसा उसने कहा है कि भाई इस तरीके से मुझे वापस कर दीजिए, आपको वापस करना है। इसी सेक्शन में बेलर और बेली को भी डिफाइन किया गया कि the person delivering the goods is called the bailer and the person to whom they are delivered is called the bailee. हाँ, जिस, जिस व्यक्ति, जो व्यक्ति माल देता है वो क्या कहलाता है? वो बेलर कहलाता है। जिसको माल दिया जाता है वो बेली कहलाता है। आप इसको पढ़ चुके हैं, इसके उदाहरण आप जान चुके हैं। अब एक दर्जी के यहाँ आप जाते हैं और अपना कपड़ा सिलने के लिए देते हैं, तो आप, आपका पर्पस क्या है? आपका पर्पस उस कपड़े को देने का है कि वो उसको तैयार करके सिल करके आप कोट बनवाने के लिए दे रहे हैं तो वो कोट सिल करके आपको क्या करे, वापस कर दे। तो आपने यहाँ पे क्या किया, आपने यहाँ पे बेलमेंट किया है, बेलमेंट डिलीवरी ऑफ गुड्स किया है, अपने कपड़े को डिलीवर्ड किया है। किसको? दर्जी को। सम पर्पस, पर्पस क्या है उसका, वो कोट सिल दे। और अपॉन ए कॉन्ट्रैक्ट, एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ कि भाई ये कोट आप सिलेंगे, ये एक सप्ताह दस दिन बारह दिन में आप मुझे देंगे, इसके बदले मैं आपको पाँच हज़ार दस हज़ार जो भी अमाउंट है वो आपको पे करूँगा। तो ऑन ए कॉन्ट्रैक्ट वो हो गया। या आपका कोई दोस्त है तो फ्री में भी बेलमेंट कर सकता है कि आप सिल दो और मुझे वापस कर दो। हाँ, ज़रूरी नहीं है कि बेलमेंट कॉन्ट्रैक्ट जो हो उसमें कुछ इस तरह का अमाउंट हो ही, अनुग्राहिक बेलमेंट भी होता है। हाँ, जिसमें आप किसी को, जैसे अपने दोस्त को आप अपनी गाड़ी दे देते हैं, तो इस तरह की चीज़ें भी होती हैं। तो इस प्रश्न में जो प्रश्न है इसका कि एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को किसी विशिष्ट प्रयोजन से माल जो देते हैं उसको कहते हैं माल। यहाँ पे क्या देते हैं? मूवेबल गुड्स देते हैं, जबकि बंधक में क्या होता है? इमूवेबल गुड्स। तो यहाँ पे क्या होगा आंसर? यहाँ पे होगा उपनिधान, option A, option A bailment, क्योंकि बेलमेंट की ही परिभाषा में है bailment is the delivery of goods by one person to another person for some purpose. ठीक है, दूसरा प्रश्न है, ब की गाड़ी अ भाड़े पर लेता है। देखिए क्या है यहाँ पे, ब की गाड़ी क्या ले रहा है? अ भाड़े पर ले रहा है, भाड़ा। गाड़ी असुरक्षित है। हम्म? ब को गाड़ी में विद्यमान दोष त्रुटियों की जानकारी नहीं है, दोषों के कारण अ क्या हो गया? क्षतिग्रस्त हो गया। यहाँ पे कई बातें हुई है। आप गाड़ी ले रहे हैं, भाड़े पे ले रहे हैं, ऑन पेमेंट ले रहे हैं, गाड़ी क्या है? असुरक्षित है, गाड़ी में कुछ खामियां हैं, और उस गाड़ी को लेके वो जाता है भाड़े की गाड़ी को, और उस खामी के कारण गाड़ी क्या होता है? क्षतिग्रस्त हो जाता है, दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है। तो वैसी स्थिति में ऑप्शन ए है ब क्षति के लिए दायी है, ब की गाड़ी है तो क्या ब क्षति के लिए दायी होगा? ऑप्शन बी है ब क्षति के लिए दायी नहीं है। ऑप्शन सी है अ और ब जो गाड़ी भाड़े पे देता है और जो लेता है दोनों ही संयुक्त रूप से दायी हैं। और तीसरा ऑप्शन है उपयुक्त सभी सही है। अब इस, इस प्रश्न के उत्तर को ढूंढने के लिए आपको देखना होगा सेक्शन 150, सेक्शन 150। सेक्शन 150 क्या कहता है? सेक्शन 150 कहता है bailor's duty to disclose faults in goods bailed. Bailor की ये ड्यूटी बनती है कि अगर कोई फॉल्ट है गुड्स में तो वो डिस्क्लोज करे। अगर आप उसका उपनिधान कर रहे हैं, जैसे भाड़े की गाड़ी है और भाड़े की गाड़ी आप किसी को दे रहे हैं और उसमें अगर कोई त्रुटि है तो आप उसे सामने जो व्यक्ति ले रहा है उसको भाड़े पे, उसको बताइए। इसका सेकंड पारा, इसमें और भी बातें हैं, लेकिन सेकंड पारा इसका खास करके ये कहता है कि if such goods are baled for hire, अगर वो क्या है, भाड़े पे है, हायर पे है, भाड़े भाड़े पे लिया जा रहा है, the bailor is responsible for such damage. कौन रिस्पॉन्सिबल होगा? बेलर। बेलर यहाँ कौन है? बी है, ब है। ब क्या है? ब की गाड़ी है, ब उसको दे रहा है, हाँ, दूसरा व्यक्ति गाड़ी ले रहा है फॉर सम पर्पस, तो bailor is responsible for such damage. अगर कोई डैमेज है, अगर कोई त्रुटि है, तो उसके लिए कौन होगा? ब लायबल होगा। वेदर he was और was not aware of the existence of such faults in the goods baled, इससे कोई मतलब नहीं है कि उसको इसकी जानकारी है अथवा नहीं है। मतलब अगर आप भाड़े पे कोई काम हो रहा है, भाड़े पे कोई बेलमेंट हो रहा है, तो वैसी स्थिति में भले ही आपको उसकी त्रुटि के बारे में कोई जानकारी हो अथवा न हो, अगर बेली क्षतिग्रस्त हो जाता है, यहाँ पे बेली कौन है? ब, अ, अ है, अ क्षतिग्रस्त हो जाता है, तो वैसी स्थिति में कौन दायी है? ब क के प्रति, ब जो है क्षति के लिए क्या है? दायी है, ब क्षति के लिए दायी है, इसलिए ऑप्शन इसका क्या होगा? ए होगा। क्लियर? इस, इसकी, इसका उदाहरण जो है सेक्शन 150 का आ, आप इलस्ट्रेशन बी देखेंगे, इलस्ट्रेशन बी, इलस्ट्रेशन बी तो आपको दिखेगा इलस्ट्रेशन बी में सेम जो प्रॉब्लम है वो दिया हुआ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ख की एक गाड़ी क भाड़े पर लेता है, ख की एक गाड़ी क भाड़े पर लेता है, यहाँ भी भाड़ा पे लिया जा रहा है। गाड़ी अक्षमकर है, मतलब उसमें कुछ ना कुछ फॉल्ट है, यद्यपि ख को यह मालूम नहीं है, कोई बात नहीं है, और क क्षतिग्रस्त हो जाता है, तो क्षति के लिए कौन दायी होगा? ये जो पिछला क्वेश्चन था उसी प्रकार का यह क्वेश्चन है। ये क्या होगा? क ख के प्रति उत्तरदायी होगा। क यहाँ क्या है? क है बेलर, क क्या है? बेलर है, और ख क्या है? बेली है। क अपने गाड़ी को भाड़े पे ख को दे रहा है, हाँ, और ख उस गाड़ी में त्रुटि होने के कारण दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, तो वैसी स्थिति में क्या होगा? जो क है वो उत्तरदायी होगा ख के प्रति। इसको आप ठीक उस प्रकार समझे कि आपने, आप, आपने कोई गाड़ी, ए ने कोई गाड़ी या आपने कोई गाड़ी भाड़े पे बी से ली, और वो जो गाड़ी है उस गाड़ी को आप जब लेके जाते हैं तो उस गाड़ी में जो कुछ प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम के बारे में बी को पता है, लेकिन बी ने आपको नहीं बताया, या बी को भी नहीं पता है उसके बारे में, इसलिए बी ने आपको नहीं बताया। हाँ, सॉरी, ए की गाड़ी बी ने ली है तो ए को पता है उस गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है, या ये हो सकता है कि ए को पता ना हो कि उस गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है। एक ऐसा प्रॉब्लम है जो ए को पता नहीं है और ए ने बी को गाड़ी दी है। हम्म? अब ये बी क्या होता है, दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है, बी दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है उस प्रॉब्लम के कारण, तो उसकी भरपाई कौन करेगा, ए को करना होगा। ठीक है, तो इसका उत्तर क्या होगा, इसका उत्तर होगा क के प्रति ख उत्तरदायी है। चौथा, य की गाड़ी क भाड़े पर लेता है, यहाँ भी भाड़े पे लेता है। क गाड़ी क्या है, अक्षम, अनसेफ है। यद्यपि य को यह मालूम नहीं है कि क क्षतिग्रस्त होता है, क्षति के लिए क के प्रति यह क्या है, उत्तरदायी है। सेम प्रश्न है जैसा हमने पीछे देखा, नो प्रॉब्लम। पांचवा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एक उपनिहिति के कर्तव्य हैं? उपनिहिति के कर्तव्य इसमें से कौन कौन है? हाँ, हमने पढ़ा था बेलर एंड बेली। बेली कौन होता है? जिसको आप फॉर the some purpose अपना गुड्स डिलीवर करते हैं। हाँ, तो इसके लिए आपको देखना होगा ये जो कर्तव्य ड्यूटी के बारे में जो बात किया गया है, अगर ये कहाँ डिफाइन किया गया है ड्यूटी के बारे में, ये आपको कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 के एक सौ इक्यावन से लेकर के सेक्शन एक सौ तिरसठ तक एक सौ बेलीज ड्यूटीज के बारे में बताया गया। बेली के क्या क्या ड्यूटीज हैं। हाँ, तो बेलीज ड्यूटी के बारे में कहाँ का बताया गया, सेक्शन इक्यावन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 के सेक्शन 151 से लेकर सेक्शन 163 तक। हाँ, section 151 to section 163 defined about duty of bailee. अब ये जो प्रश्न है आपके सामने, इसमें तीन ऑप्शन है। एक है माल का युक्तियुक्त देखरेख करने का कर्तव्य, care to be taken by bailee. दूसरा है माल के अनधिकृत उपयोग न करने का कर्तव्य, liability of bailee making unauthorised use of goods bailed. And option तीसरा है उपनिहित माल के साथ अपने माल को मिश्रित न करने का कर्तव्य, effect of mixture with bailor consent.
इसमें और भी कई बातें हैं तीसरे वाले में कि कंसेंट से है और विदाउट कंसेंट है and goods can be separated, without consent and good can not be separated. हाँ, ये तीन तरह की बातें आती हैं। और चौथा ऑप्शन है उपनीति की देखरेख के बावजूद माल को कारित हानि के प्रतिकर, हानि के लिए प्रतिकर देने का कर्तव्य। देखिए इसका ये जो है आपका ये ऑप्शन है, इसमें A B C D option है। इसमें है कि दो तीन चार सही हैं, एक दो तीन सही हैं, या तीन और चार जो कथन है वो सही है, या एक और दो जो कथन कहा गया है वो सही है। इसका सही उत्तर है एक दो तीन में जो कथन कहा गया है वो सही है। और ये कहाँ कहा गया है, ये देखिए, ये जो पहला एक नंबर का कथन है वो कहा गया है सेक्शन 151 में, और दूसरा वाला कथन जो है वो सेक्शन 154 में कहा गया है। कहाँ? 154 में। और तीसरा जो है इसके लिए आप देखिए सेक्शन 155 से सेक्शन 157 तक, सेक्शन 155 से सेक्शन 157, ठीक है, section 155 to section 157। Section 151 में क्या कहा गया है? Care to be taken by bailee. In all cases of bailment the bailee is bound to take as much care of the goods bailed to him. उसको ये है कि जो भी उपनिहित माल उसको मिला है उस पर वैसे ही वो सतर्कता बरते जैसे एक मामूली जो व्यक्ति होता है, मामूली बुद्धिमान व्यक्ति जो होता है, वो सेम सर्कमस्टांसेस में अगर अपने अपने गुड्स उसके होते तो वैसा वो बरतता। तो वैसे ही उसको अपने उस गुड्स के साथ भी वैसे ही देख रेख करना चाहिए। अगर उसी क्वांटिटी का गुड हो, उसी वैल्यू का गुड हो, उसी तो उसका और उस गुड्स को वो अपना समझ करके जैसे ही सावधानी बरतता वैसे ही सावधानी उसको बरतने का कर्तव्य है। सेक्शन 154 में क्या कहा गया है? सेक्शन 154 में कहा गया है कि liability of bailee making unauthorised use of goods bailed. हाँ, bailee makes any use of goods bailed which is not according to the condition of the bailment, he is liable to make compensation to the bailer for any damage arising to the goods from or during such use of them. आप उसका अप्राधिकार, आपको उपयोग करने का कोई अधिकार नहीं दिया गया है, प्राधिकार नहीं दिया गया है उपनिहित माल का। आपने कोट सिलने के लिए दिया और वो क्या करता है, कोट सिलने के बाद आपको डिलीवर ना करके उस कोट को भाड़े पे लगा देता है। तो ऐसा करने को उसको प्राधिकार आपने दिया नहीं है कि ठीक है आप भाड़े पे लगा देना। तो ऐसा अगर वो कुछ करता है तो अगर माल को कोई नुकसान होता है, क्षति पहुंचता है, माल पुराना हो जाता है, उसके लिए वो क्या होगा, वो लायबल होगा। एंड तीसरा इसमें कहा गया है कि उपनिहित माल के साथ अपने माल को मिश्रित न करने का कर्तव्य। इसमें मैंने बताया section 154, 155 and 157। Section 150, 155 to 157। Section 155 क्या है, इफेक्ट, इफेक्ट ऑफ मिक्सचर की बात करता है।
विथ बेलर कंसेंट से। अगर बेलर के कंसेंट से अगर कुछ मिक्सचर कर रहे हैं आप अपने बेलर और बेली दोनों का आपस में है कि भाई चलो आप मिला लेना, तो वैसे स्थिति में जिसका जो हिस्सा होगा वो अपना अपना अनुपात रखेगा, वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन सेक्शन 156 कहता है effect of mixture without bailor's consent when the goods can be separated. जहाँ पे मिक्सचर हो रहा है और लेकिन गुड को अलग-अलग किया जा सकता है, तो गुड को अलग-अलग किया जा सकता है लेकिन विदाउट द कंसेंट हो रहा है, तो अगर अलग-अलग कर, किया करने में अगर कुछ खर्च आ रहा है या कुछ हानि हो रही है तो वो सारा बेली को उठाना पड़ेगा, हाँ, उपनिहिति को उठाना पड़ेगा। और सेक्शन 157 में यही बात कहा गया है कि अगर वो विदाउट कंसेंट मिक्सचर किया गया है, हाँ, बेली के द्वारा, और उसको अलग भी नहीं किया जा सकता है, हाँ, अलग करना असंभव है, माल ऐसा मिल गया जैसे आ, सरसों के तेल में आ, किसी दूसरे प्रकार का तेल को मिला दिया, पेट्रोल में डीजल को मिला दिया, अब वो अलग-अलग करना मुश्किल है, वो अलग-अलग नहीं हो सकता है, तो इसमें जो नुकसानी होगी उस नुकसानी को बेलर प्राप्त करने का अधिकारी हो जाता है, वो उस बेली से मांग सकता है कि आप मुझे आप दो। हाँ, जैसे आपने आटा गेहूँ पीसने के लिए दिया और उसने क्या किया, गेहूँ और मकई का आटा मिला करके पीस दिया, तो वैसी स्थिति में अगर आप अपने गेहूँ के आटे को पूर्ण रूप से प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं तो आप बोलेंगे मेरा जितना गेहूँ था, जिस क्वालिटी का गेहूँ था, उतना मूल्य मुझे वापस चाहिए, और वो आप प्राप्त करने के अधिकारी हैं। छठा प्रश्न, निःशुल्क उपनिधान समाप्त हो जाता है। अब सवाल है निःशुल्क उपनिधान क्या है? प्रश्न एक ये उठता है कि निःशुल्क उपनिधान क्या है। दूसरा है ऑप्शन इसमें क्या, उपनिधाता की मृत्यु पे, उपनिहिति की मृत्यु पर, उपनिधाता या उपनिहिति की मृत्यु पर, और उपनिधाता एवं उपनिहिति दोनों की मृत्यु पर। ठीक है, अब क्या है निःशुल्क उपनिधान? हाँ, इसमें सेक्शन कहाँ देखेंगे हम इसको, इसको आप पढ़ेंगे सेक्शन 162 में। सेक्शन 162 बोलता है termination of gratuitous bailment by death. Clear cut इस सेक्शन में लिखा हुआ है, आनुग्रहिक उपनिधान का मृत्यु से प्रवसान। आनुग्रहिक या ग्रेचुअस में आ, आ, जो बेलमेंट है उसका मतलब जो निःशुल्क उपनिधान होता है। तो अगर इस तरह का निःशुल्क उपधान होता है तो वहाँ पे अगर चाहे तो बेलर या बेली किसी की भी मृत्यु हो जाती है तो उसका क्या होता है, वो बेलमेंट समाप्त हो जाता है। निःशुल्क उपनिधान क्या है, जैसे आपने अपनी दोस्त की बाइक मांगी, भाई आप अपनी बाइक दो मुझे, मुझे एक दिन के लिए काम है, तो यहाँ पे बेलर बेली का रिलेशन कायम हो जाता है और ये बेलमेंट हो गया। लेकिन चूंकि आपने दोस्त से मांगी है, आपकी वो इसके लिए कोई पे नहीं कर रहे हैं, तो ये क्या है, निःशुल्क, निःशुल्क उपनिधान है। क्या है, निःशुल्क उपदान है, ग्रेचुअस है। तो ये इस तरह का बेलमेंट यहाँ पे बनता है। तो इसका सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर क्या है, इसका सही उत्तर है उपनिधाता या उपनिहिति की मृत्यु पे, ऑप्शन सी। दोनों की मृत्यु पे नहीं, दोनों की मृत्यु होगी तभी बेलमेंट खत्म होगा, ऐसा नहीं है। दोनों में से अगर कोई एक भी डेथ कर जाता है तो बेलमेंट वहाँ पे समाप्त हो जाता है। सातवां, क एक गौ को देखभाल के लिए ख की अभिरक्षा में छोड़ता है। गौ गाय को, गाय को बछड़ा पैदा होता है। तत्प्रतिकूल संविदा के अभाव में ऑप्शन ए ख केवल गाय क को परिदत्त करने के लिए आबद्ध है, ख व ग और बछड़ा क को परिदत्त करने के लिए आबद्ध है, बछड़े का आभार दिए जाने पर ही ख गौ और बछड़ा परिदत्त करने के लिए आबद्ध है, और डी है बछड़े का एक तिहाई मूल्य दिए जाने पर ही ख गौ और बछड़ा परिदत्त करने के लिए आबद्ध है। ये प्रश्न एमपी सिविल जज 2002 में पूछा जा चुका है। हाँ, अब ये जो प्रश्न है, ये प्रश्न कहाँ है, किस सेक्शन से रिलेटेड है? ये प्रश्न या ये जो प्रॉब्लम्स आपको है वो सेक्शन 163 में जो इलस्ट्रेशन है, सेक्शन 163 में इलस्ट्रेशन दृष्टांत दिया गया, उसी दृष्टांत पे ये आधारित है। सेक्शन 163 कहता है बेलर इंटाइटल्ड टू इंक्रीज और प्रॉफिट फ्रॉम गुड्स बेल्ट। अगर कोई, अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, अगर इस तरह का कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, हम्म, तो वैसी स्थिति में जो भी वृद्धि हो जाता है, जो वो आप कोई माल किसी को देते हैं और उसमें कुछ वृद्धि हो जाता है या कुछ उसमें लाभ आता है, तो वैसे लाभ को या वैसे वृद्धि को जो बेलर है वो वापस पाने का अधिकार रखता है और बेली की ये ड्यूटी बनती है कि उसको वो वापस करे। आप अपने, आप अगर अपने घर में गाय पालते हैं, कभी-कभी आप गाय को किसी दूसरे के पास रखते हैं, भाई इस गाय का आप देखभाल करो। अब जब आपने उसके पास गाय रखा तो आप हो गए बेलर, और जिसके पास गाय रखा वो क्या है, वो बेली है। फॉर द पर्पस क्या है, आपको गा-, आपके अपने गाय को देखभाल के लिए आपने वहाँ रखा है। जब गाय उसके यहाँ रखा है, उसी बीच में उसके यहाँ वो बछड़ा जन्म लेता है। अब जब आप अपना गाय मांगने जाते हैं तो वो यह नहीं कह सकता है कि आपने गाय दिया था तो अब गाय ही मैं वापस दूंगा, ये बछड़ा मेरा है। अगर इस तरह की कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है तो आपको गाय के साथ साथ बछड़ा भी लेने का राइट है, और बेली की ये ड्यूटी है कि वो गाय के साथ साथ बछड़ा भी आपको वापस करे।
तो इसका ऑप्शन जो है वो बी कि ख जो है गौ और बछड़ा दोनों देने के लिए आबद्ध है, ये इसका सही उत्तर है। सेक्शन 163 आप इसमें देखिए। ऑप्शन आठ, प्रश्न आठ, सामान्यतः विक्रय होने वाली खोई हुई चीज को परी पाने वाला बेच सकेगा, जबकि पाई गई चीज के बारे में परी पाने वाले के विधिपूर्ण प्रभाव उसके मूल्य के, ऑप्शन ए है एक चौथाई, दूसरा है आधे, सी है एक तिहाई और डी है दो तिहाई। अब इसमें क्या उत्तर होगा? सबसे पहले तो ये देखिए कि ये किस सेक्शन से रिलेटेड है। ये रिलेटेड है सेक्शन 169 से। सेक्शन 169, सेक्शन 169 कहता है when finder of things commonly on sale may sell it. मतलब अगर कोई व्यक्ति के पास कोई ऐसा सामान मिलता है जो बेचा जा सकता है और स्थिति ऐसी है कि उसका मालिक का पता नहीं चल पा रहा है और ऐसा है कि वो सामान को हम रख रहे हैं तो उसमें हमारे खर्च आ रहे हैं और जो मालिक का पता चल भी जाता है तो जो हमारे खर्च आए हैं उसको देने से मालिक इनकार करता है, तो वैसी स्थिति में या वो, वो जो माल है वो नुकसान हो सकता है, वो नष्ट हो सकता है, तो वैसी स्थिति में सेक्शन 169 कहता है कि when the lawful charge of the finder in respect of thing found amount to two thirds of its value, हाँ value, the finder may sell it. जो पाने वाला है उसको बेच सकेगा जब पाई हुई चीज़ के बारे में पड़ जाने वाले विधिपूर्ण प्रभाव उसके मूल्य की दो तिहाई तक पहुंच जाए। कितना तक? दो तिहाई तक पहुंच जाए। ये सेक्शन 169 स्पष्ट रूप से कहता है। लेकिन तब जब वो विक्रय का सब वस्तु हो, विक्रय करने वाला विषय हो वहाँ पे और खो जाता है और स्वामी का पता लगा रहा है, पता नहीं चल पाता है या पता चलता भी है तो जो खर्च हुए हैं उसको वो नहीं दे रहा है, तो ऐसी स्थिति में वो क्या करेगा, उसको बेच सकता है। कब कब तक? जब उसका मूल्य दो तिहाई तक रह जाए, according to 169 of the Indian Contract Act 1872। नौवां प्रश्न, प्लेज में संपत्ति या माल का स्वामित्व पनमेकार के पास रहता है, ऑप्शन बी पनमेदार के अंतरित हो जाता है, ऑप्शन सी किसी भी स्थिति में पनमेदार को अंतरित नहीं हो सकता और किसी भी स्थिति में पनमेकार के पास नहीं रह सकता। प्लेज, पॉनर, पॉनी, हाँ ये सब कहाँ बताया गया है? प्लेज, पॉनर, पॉनी इसके बारे में डिफाइन करता है सेक्शन 172। जब सेक्शन 172 पढ़ेंगे वहाँ पे क्या है, आ, आ, वहाँ क्या है सेक्शन 172 में, वहाँ पे बताया गया है प्लेज के बारे में, गिरवी के बारे में। हाँ, कहता है कि the bailment of goods as security, bailment of goods as security for payment of a debt और performance of a promise is called pledge, and the bailor is in the case called the pawnor and the bailee is called the pawnee, या bailor is called the bailor और बेली भी इसको बोलते हैं। तो bailor is called the pawnor and the bailee is called the pawnee. मतलब आप अपनी वस्तु को अपनी अपनी किसी दूसरे के पास फॉर डेप्ट के लिए रखते हैं, ऋण के संदाय के बदले में आप उसको वच, या किसी वचन के पालन में प्रतिभूति के तौर पे उसको आप क्या कर रहे हैं, सिक्योरिटी के तौर पे आप किसी के पास रख रहे हैं। ये क्या है? यह है प्लेज। और जो व्यक्ति ऐसी संपत्ति रखता है वो पॉनर कहलाता है, और जिसके पास ऐसी संपत्ति रखी जाती है वो पौनी कहलाती है। तो आप यहाँ पे अपनी संपत्ति सिर्फ सिक्योरिटी के तौर पे रखते हैं, ना कि आप अपनी संपत्ति का मालिकाना हक, स्वामित्व का अंतरण करते हैं। आपके पास अगर कोई गहना है, आपके पास सोना है, तो आपको अगर पैसे की ज़रूरत है तो आप सोने को गिरवी किसी के पास रखते हैं, तो आप उस सोनों को तब तक उसके पास रख रहे हैं जब आप उसको, आपके पास पैसा हो जाता है तो आप उसे दे करके वापस उस गहने को ले सकते हैं, आप उस सोना को वापस ले सकते हैं। तो उस पर जो स्वामित्व है वो बना रहता है, सिर्फ कब्जा जो है वो ट्रांसफ़र होता है। क्या होता है? सिर्फ कब्जा ट्रांसफ़र होता है, ना कि स्वामित्व का ट्रांसफ़र होता है। माल का स्वामित्व किसके पास बना रहता है? प्लेजर के पास बना रहता है, पॉनर के पास बना रहता है। जबकि कब्जा क्या होता है? पौनी के पास ट्रांसफ़र हो जाता है, हम्म, प्लेजी के पास, पॉनर या पौनी कहिए या प्लेजी कहिए, उसके पास ट्रांसफ़र हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा कि प्रमेयकार के पास संपत्ति का स्वामित्व किसके पास रहता है? संपत्ति का स्वामित्व किसके पास रहेगा? प्रमेयकार के पास रहेगा, क्योंकि इसमें स्वामित्व का ट्रांसफ़र नहीं होता है, मालिक वही रहेगा, सिर्फ संपत्ति पैसे के लिए संपत्ति को गिरवी रखा जाता है। दसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? सीमित हितधारी व्यक्ति के द्वारा उस हित की सीमा तक गिरवी विधिपूर्ण है। शून्य करणीय संविदा के अंतर्गत किसी व्यक्ति द्वारा की गई गिरवी विधिपूर्ण है। वाणिज्यिक अभिकर्ता के द्वारा की गई गिरवी विधिपूर्ण है। स्वामी की अनुपस्थिति में नौकर द्वारा गिरवी की जा सकती है। ये प्रश्न है, ये भी प्रश्न प्लेस से संबंधित है और इसके, इसका सही उत्तर ये झारखंड सिविल जज 2008 में देख पूछा गया है और इसके लिए आपको देखना होगा सेक्शन 179। क्या कहता है सेक्शन 179? सेक्शन 179 कहता है pledge where pawnee has only a limited interest. जहां पे पौनी के पास क्या है, लिमिटेड इंटरेस्ट है, हाँ, और लिमिटेड इंटरेस्ट वाला व्यक्ति अगर किसी चीज़ को गिरवी रख देता है, जहाँ वो लिमिटेड इंटरेस्ट रखता है, तो गिरवी जितना उसका इंटरेस्ट है वहीं तक वो गिरवी मान्य है, उसके आगे गिरवी मान्य नहीं है। ऐसा होता है कभी-कभी कि मान लीजिए जैसे आपने मिस्टर ए ने बी को कोई सामान गिरवी रखा एक हज़ार रुपये के लिए, और बी ने फिर उसी सामान को सी के पास गिरवी रख दिया दो हज़ार रुपये के लिए, ठीक है। अब वास्तव में स्वामित्व किसका है? ए का है। बी क्या है? यहाँ पे एक तरह से हम बात करें तो ये जो है ये पौनी को राइट देता है, ये सेक्शन पौनी को राइट देता है कि आप भी माल की गिर-, गिरवी रख सकते हैं, गिरवी माल पुनः गिरवी। तो ये गिरवी माल को अगर गिरवी रखता है तो अगर एक का ये राइट है कि वो एक हज़ार रुपया चुका के इसको वापस ले ले, मतलब चूंकि इसका हित कितना है, इसका हित एक हज़ार रुपये तक ही है, क्योंकि इस माल पे इसने क्या किया है, ए को एक हज़ार रुपया ही दिया है। बी, बी ने ए को कितना दिया, एक हज़ार रुपया। मान लीजिए ए ने बी के पास सोना गिरवी रखा और उसके बदले बी से क्या लिया, एक हज़ार रुपया लिया, और बी ने पुनः उस सोने को सी के पास रख दिया और उससे दो हज़ार रुपये ले लिया। तो वैसी स्थिति में ए जब का, उस सोना का मालिक कौन है, ए है। बी कितना कर्ज दिया था, एक हज़ार दिया था, इसलिए ए एक हज़ार रुपया दे करके उस माल को वापस ले सकता है। बी का हित सिर्फ एक हज़ार तक ही है, इसलिए एक हज़ार से अधिक मूल्य के लिए ये गिरवी नहीं रख सकता है और इसके लिए बी देनदार है। सी ए के ए जो है एक हज़ार रुपया वापस, अ, सी को दे करके वो अपना सोना वापस ले सकता है। इस पर ठाकुर दास वर्सेस मथुरा प्रसाद का केस है। इस पे Jaswant Rai Manilal Akhane versus state of Bombay का मामला है, ठीक है। तो ये, ये एक मामला, इसके लिए आप डिटेल्स में जाकर के इसको देखिए। सेक्शन 179, सेक्शन 179 जाकर, अ, इसको डिटेल्स में पढ़िए, बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, और प्रश्न है और ये ऑलरेडी झारखंड सिविल जज 2008 में पूछा जा चुका है, अक्सर नहीं ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये था आपका, अ, 10 प्रश्न। तो आप इसी तरह तरीके से इन प्रश्नों को हल करिए। इसके साथ साथ ऑब्जेक्टिव के साथ साथ आप मतलब पीटी के साथ साथ मेंस की भी तैयारी आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि आप किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम को सफल, वहाँ जाकर सफल हों, चाहे वो जुडिशरी हो, जे हो, या फिर एपीओ हो, या फिर लॉ अफसर का हो, या फिर जेएलओ हो, कुछ भी हो जहाँ आप चाहते हैं। और अभी से ही इस चीज़ों को आप ध्यान में रख लें। अगर आप ये सोचते हैं कि एलएलबी करने के बाद आप इस काम को करेंगे तो वो ठीक नहीं है।
ऑब्जेक्टिव ज़रूर बनाइए, लेकिन ऑब्जेक्टिव को आप पढ़ने का तरीका बदल दीजिए। पढ़ना ऐसे ही नहीं है कि ऑब्जेक्टिव के जो ऑप्शन है सिर्फ ऑप्शन याद करने हैं, नहीं, ऑप्शन को समझना है, ऑप्शन का सोर्स कहाँ है, उस ऑप्शन के सोर्स जहाँ है उसको देखना है, उसमें अगर इंस्टीट्यूशन है तो उसको देखना है, और वहाँ पे अगर कुछ केसेस हैं उसको भी साथ साथ देखना है। तो आपकी ना सिर्फ एलएलबी की तैयारी हो जाएगी बल्कि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। तो आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।